तो मैं आपके सामने सिर्फ दो नियम, दो बातें आपके साथ शेयर करने वाला हूं। अगर आप इनका नियम से पालन करते हैं तो गारंटेड आपको ना तो depression पकड़ पाएगा, ना anxiety आपके नज़दीक आएगी और ना ही आपको किसी तरह का स्ट्रेस होगा। तो वीडियो में आखिर तक मेरे साथ बने रहिएगा, हम दोनों पॉइंट्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे और आपको मैं प्रूव करके बताऊंगा कि कैसे आप अपने आप को depression जैसी बीमारी से बचा सकते हैं और हंसी खुशी ज़िंदगी बिता सकते हैं। तो सबसे पहला जो नियम है दोस्तों वो है अपने आप में फेथ और ईश्वर में फेथ। ये यकीन होना कि जो होता है अच्छे के लिए होता है और जो ईश्वर ने आपके लिए किया होगा वो अच्छा ही किया होगा। तो आपको ना कभी कोई दुख होगा, ना चिंता होगी, ना depression होगा और ना कोई स्ट्रेस होगा। उसको मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाना चाहूँगा। एक कहानी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ जो बचपन में मैंने सुनी थी। मेरी माता ने मुझे ये कहानी सुनाई थी और ये हमेशा मुझे मोटिवेट करती है। तो कहानी वो है दोस्तों कि एक बहुत पुरानी बात है, एक राजा था और वो एक बार अपने सेनापति के साथ शिकार पर निकला। रास्ते में गए, उनके ऊपर एक किसी शेर ने हमला कर दिया और इस दौरान अपने बचाव में जो है राजा का जो अंगूठा था वो दाहिने हाथ का वो ज़ख्मी हो गया और उसको काटना पड़ा। ये सब देख के जो सेनापति है उसका ये फर्म बिलीफ था इस चीज़ में कि जो होता अच्छे के लिए होता है। उसने कहा कि चलिए इसमें भी कोई बेहतरी छुपी होगी ऊपर वाले की, जो होता अच्छे के लिए होता है। राजा ये सुन के बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया और उसने उठा के इसको जेल में डाल दिया। वो जेल में सालों साल बीतते गए सेनापति वहीं पे, फिर भी वह कहता था कि शायद इसमें ऊपर वाले की कोई अच्छाई छुपी होगी। अब बहुत साल बीतने के बाद फिर से राजा अपने सिपाहियों के साथ एक बार शिकार पे निकला और जब वो घने जंगलों में पहुंचे तो वो भटक गए। राजा एक तरफ चला गया और जो सिपाही थे किसी दूसरी तरफ चला गए और ये जो राजा भटकते भटकते एक आदिवासी इलाके में पहुंच गया जो इसके अपने क्षेत्र से बाहर का इलाका था और वहाँ पे जो आदिवासी हैं वो एक पूजा कर रहे थे, उनको अपने इष्ट देवता को खुश करने के लिए एक नर बलि देनी थी। उन्होंने उस राजा को पकड़ लिया। जो कबीले का सरदार था उसने कहा ठीक है इसको तैयार करके लाइए, नहला धुला के लाइए। और जैसे ही कबीले के लोगों ने उसके कपड़े हटाए और उसको नहलाने की कोशिश की, देखा रहे उसका तो अंगूठा नहीं है। कबीले के सरदार ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, हमें तो संपूर्ण पूरे का पूरा मानव चाहिए जिसमें कोई नुक्स कोई कमी ना हो, इसका तो अंगूठा कटा हुआ है, इसकी हम बलि नहीं चढ़ा सकते। और उसने उसको जाने दिया। ये सुन के राजा को लगा कि अरे हाँ, जो मेरा सेनापति था उसने तो बड़ी सही बात कही थी, अगर आज मेरा अंगूठा होता तो जान ही चली जाती। वो वापस गया, फटाफट उसने उसको रिहा किया और उसको माफ़ी मांगी कि यार तुम ठीक थे, मैं गलत था, मगर ये बताइए कि मेरा तो चलो अच्छा हुआ, लेकिन तुम्हारे साथ क्या अच्छा हुआ, तुमने अपने इतने साल ज़िंदगी के जेल में बिता दिए। उसने कहा सरकार अगर मैं आपके साथ होता और डेफिनेटली आप ही के साथ होता तो मेरे तो सारे अंग हैं, पूरे के पूरे हैं, साबित हैं, तो मेरी बलि दे, दे दी जाती, तो इसलिए मेरे लिए अच्छा हुआ कि मैं जेल में रहा और मेरी जान बच गई, और आपके लिए अच्छा हुआ कि आपका अंगूठा गया और आपकी जान बच गई, तो फ्यूचर किसी ने नहीं देखा था। ये जस्ट एक एग्जाम्पल है, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो आप ये बिलीव रखें कि जो ऊपर वाले ने किया वो ठीक ही किया होगा आपके लिए। ये आपका फर्म बिलीव होना चाहिए, क्योंकि आप बदल कुछ नहीं सकते, आप सिर्फ कर्म कर सकते हैं। तो आप अच्छे कर्म करें, किसी को नुकसान ना दें। और हाँ, दौलत का अगर नुकसान होता है उसको वापस लिया जा सकता है। अपने संबंधों को बना के रखें, तो ये नियम जो है आपको हमेशा खुश रखेगा। जो दूसरे नियम की हम बात कर रहे थे दोस्तों, वो है अपने आप को ये मानना कि आप दुनिया के सबसे धनी इंसान हो, और आप हो। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आप दुनिया के सबसे धनी इंसान हो। वो मैं इसलिए किस लिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर आप सेहतमंद हैं, आपका स्वास्थ्य अच्छा है, तो उससे बड़ी दौलत आपके पास नहीं है। आप सारी दौलतें फिर से कमा सकते हैं अगर आप स्वस्थ हैं। अस्पतालों में आपने देखा होगा लोग लाखों लाखों के बिल पे करके आते हैं, फिर भी वो सेहत, वो जो आपका स्वास्थ्य है वो वापस नहीं मिल पाता, आ, वो कुछ न कमी ना कमी रह ही जाती है। तो अगर आप स्वस्थ हैं, तंदुरुस्त हैं, तो इससे बड़ी दौलत आपके लिए कुछ नहीं है। आपको ऊपर वाले का धन्यवाद, thank you बोलते रहना चाहिए कि आपको उसने ये सेहत दी है। और आपके संबंध अगर अच्छे हैं, आप लोगों से अच्छे संबंध बना के रखते हो, तो कभी आपको depression नहीं हो सकता। क्योंकि अगर आप अपने संबंध को वैल्यू दोगे तो आप जो धन का कभी नुकसान है, जो ज़मीन जायदाद का नुकसान है, उसकी आप परवाह नहीं करोगे। ये मान के चलोगे कि जो ऊपर वाले ने किया वो ठीक ही किया होगा। और अगर आपकी सेहत है तो आप सब कुछ फिर से अर्न कर सकते हो। तो ये दो ऐसे नियम हैं जिनको आप पाबंदी से अगर पालन करते हैं तो आपको कभी ना anxiety ना depression कुछ भी नहीं होगा। मैं ये गारंटी के साथ कह सकता हूँ। आप देखें कितने वो लोग हैं जिनको दो समय का खाना भी नहीं मिलता और आप कुछ धन के नुकसान पे दुखी हो जाते हैं। तो अगर आप धनी हैं, आप अगर धन के भी धनी हैं तो दान करें, खुशी रहें, खुश रहने की कोशिश करें और जो आपको ऊपर वाले ने दिया है उसका शुक्र अदा करें, उसका धन्यवाद अदा करें। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वैसे भी माहौल मेरे चारों तरफ का बड़ा पॉजिटिव है। मैं अपने गांव में आया हूँ और आज छत पे खड़े होकर मुझे ये वीडियो बनाने का मौका मिला। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर लेना, कमेंट करके ज़रूर बताएं क्या मैं इस तरह की वीडियोज़ आपको आगे भी मोटिवेशनल लेके आता रहूँ। अगर आपको वीडियो वाकई अच्छा लगा हो तो बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबा लें, सो that मेरे सारे नोटिफिकेशंस आपको समय पर मिलते रहें। धन्यवाद।